महाभारत युद्ध की समाप्ति पर पांडवों में ही आपसी विवाद होने लगा कि युद्ध में विजय का श्रेय किसको जाता है। श्री कृष्ण ने उनसे कहा, बर्बरीक का शीश संपूर्ण युद्ध का साक्षी है, अतएव उससे बेहतर निर्णायक भला कौन हो सकता है। सभी इस बात से सहमत हो गए और पहाड़ी की ओर चल पड़े। वहां पहुंचकर बर्बरीक के शीश ने उत्तर दिया कि श्री कृष्ण ही युद्ध में विजय प्राप्त कराने में सबसे महान पात्र हैं। उनकी शिक्षा, उपस्थिति, युद्ध नीति ही निर्णायक थी। उन्हें युद्ध भूमि में सिर्फ उनका सुदर्शन चक्र घूमता हुआ दिखाई दे रहा था, जो शत्रु सेना को काट रहा था। महाकाली कृष्ण के आदेश पर शत्रु सेना के रक्त से भरे प्यालों का सेवन कर रही थीं। श्री कृष्ण वीर बर्बरीक के महान बलिदान से काफी प्रसन्न हुए और वरदान दिया कि कलयुग में तुम श्याम नाम से जाने जाओगे, क्योंकि उस युग में हारे हुए का साथ देने वाला ही श्याम नाम धारण करने में समर्थ है। उनका शीश खाटू नगर, वर्तमान राजस्थान राज्य के सीकर जिला में दफनाया गया, इसलिए उन्हें खाटू श्याम बाबा कहा जाता है। एक गाय उस स्थान पर आकर रोज अपने स्तनों से दुग्ध की धारा स्वतः ही बहा रही थी। बाद में खुदाई के बाद वह शीश प्रकट हुआ, जिसे कुछ दिनों के लिए एक ब्राह्मण को सुपुर्द कर दिया गया। एक बार खाटू नगर के राजा को स्वप्न में मंदिर निर्माण के लिए और वह शीश मंदिर में सुशोभित करने के लिए प्रेरित किया गया। तदंतर उस स्थान पर मंदिर का निर्माण किया गया और कार्तिक माह की एकादशी को शीश मंदिर में सुशोभित किया गया, जिसके रूप में मनाया जाता है। मूल मंदिर 1027 ई में रूप सिंह चौहान और उनकी पत्नी नर्मदा कंवर द्वारा बनाया गया था। मारवाड़ के शासक ठाकुर के दीवान अभय सिंह ने ठाकुर के निर्देश पर 1720 ई में मंदिर का जीर्णोद्धार कराया। मंदिर इस समय अपने वर्तमान आकार ले लिया और मूर्ति गर्भगृह में प्रतिस्थापित किया गया था। मूर्ति दुर्लभ पत्थर से बना है। खाटू श्याम परिवारों की एक बड़ी संख्या के कुल देवता है। श्री खाटू श्याम जी का बाल्यकाल में नाम बर्बरीक था। उनकी माता, गुरुजन एवं रिश्तेदार उन्हें इसी नाम से जानते थे। श्याम नाम उन्हें कृष्ण ने दिया था। इनका यह नाम इनके घुंघराले बाल होने के कारण पड़ा। बाबा श्याम को श्याम बाबा, तीन बाणधारी, नीले घोड़े का सवार, लखदातार, हारे का सहारा, शीश का दानी, मोरवी नंदन, खाटू वाला श्याम, खाटू नरेश, श्याम धनी, कलयुग का अवतार, कलयुग के श्याम, दीनों का नाथ आदि नामों से भी पुकारा जाता है। खाटू श्याम के 11 पवित्र नाम संपादित करें। जय श्री श्याम, जय खाटू वाले श्याम जय हो, शीश के दानी जय हो, कलयुग देव की जय, खाटू नरेश जय, मोरवये जय हो, खाटू वाले नाथ की जय, मोरविनंदन श्याम लीले के अश्वार की जय, लखदातार की जय, हारे के सहारे की जय। कैसे बने बर्बरीक खाटू श्याम जी? इनकी कहानी मध्यकालीन महाभारत से शुरू होती है। खाटू श्याम जी पहले बर्बरीक के नाम से जाने जाते थे। वे अतिबलशाली भीम के पुत्र घटोत्कच और प्रागज्योतिषपुर, वर्तमान आसाम के राजा दैत्यराज मूर की पुत्री कामकटंककटा मोरवी के पुत्र थे।
खाटू श्याम जी बाल अवस्था से बहुत बलशाली और वीर थे। उन्होंने युद्ध कला अपनी माता मोरवी तथा भगवान कृष्ण से सीखी। उन्होंने भगवान शिव की आराधना करके उनसे तीन बाण प्राप्त किए थे। इस तरह उन्हें तीन बाणधारी के नाम से जाना जाने लगा और दुर्गा ने प्रसन्न होकर उन्हें धनुष प्रदान किए जो उन्हें तीनों लोकों में विजय दिला सकता था। जब महाभारत का युद्ध कौरवों और पांडवों के बीच चल रहा था, वर्टिकल बार, जब यह बात बर्बरीक को पता चली तो उनकी भी इच्छा युद्ध करने की हुए। वे अपनी माता के पास गए और बोले, मुझे भी महाभारत का युद्ध करना है। तो उनकी माता बोली, पुत्र तुम किसकी तरफ से युद्ध करोगे? तब उन्होंने बोला, मैं हारे हुए की तरफ से युद्ध करूंगा। जब वह युद्ध करने जा रहे थे, उन्हें रास्ते में उन्हें श्री कृष्ण मिले और उनका उपहास करते हुए बोले कि हे बालक, ये क्रीड़ा भूमि नहीं युद्ध भूमि है। तीन बाणों में युद्ध तो क्या सैनिक भी नहीं मरेंगे? बर्बरीक बोले कि हे ब्राह्मण देव, ये बाण कोई साधारण बाण नहीं है। मेरे आराध्य भगवान शिव ने मुझे ये तीन अचूक बाण दिए हैं, इनसे मैं युद्ध को एक पल में समाप्त कर दूंगा। ब्राह्मण रूपी श्री कृष्ण ने बर्बरीक की परीक्षा ली और उन्होंने एक पीपल के पेड़ के पत्तों में छेद करने को कहा। बर्बरीक ने एक ही बाण से संपूर्ण वृक्ष के पत्तों को बिंध दिया, जिससे श्री कृष्ण ने उनसे उनका शीश दान में मांगा। बर्बरीक समझ गए कि ये कोई साधारण ब्राह्मण नहीं है। उसके बाद बर्बरीक ने ब्राह्मण को अपने वास्तविक रूप में आने को कहा। अपने गुरु श्री कृष्ण को सामने देखकर बर्बरीक ने उनसे पूछा कि आपने ऐसा क्यों किया गुरुदेव? तत्पश्चात श्री कृष्ण बोले कि हे बर्बरीक, आज मुझे तुमसे गुरु दक्षिणा चाहिए थी, इसलिए मैंने ये सब किया। बर्बरीक ने कहा कि हे गुरुदेव, मेरा शीश तो आप ले लीजिए, किंतु मैं संपूर्ण महाभारत का युद्ध देखना चाहता हूं। श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक के शीश को अमृत से सींचा और राहु के सिर के समान अजर अमर बना दिया। बर्बरीक के शीश को एक ऊंची पहाड़ी की चोटी पर रखा गया, जहां से उन्हें संपूर्ण युद्ध दिखाई दिया। युद्ध समाप्त होने के बाद पांडवों को अपनी विजय का गर्व हो गया। उनके घमंड को तोड़ने के लिए श्री कृष्ण ने बर्बरीक से पूछा तो बर्बरीक के शीश ने कहा कि गुरुदेव श्री कृष्ण के सुदर्शन चक्र ने ही संपूर्ण युद्ध में पापियों का अंत किया है। उसके बाद श्री कृष्ण ने बर्बरीक को कुछ मांगने को कहा तो बर्बरीक ने श्री कृष्ण से उनका सांवला रंग मांगा। बर्बरीक के इस निस्वार्थ बलिदान को देखकर श्री कृष्ण बोले कि मेरा सांवला रंग तुम्हारा हुआ बर्बरीक, साथ ही मेरी सभी सोलह कलाएं तुम्हारे शीश में समाहित होंगी। तुम्हारी पूजा मेरे श्याम नाम से की जाएगी और तुम मेरे ही प्रतिरूप बनकर पूजे जाओगे। जो भक्त तुम्हारे दरबार में आएगा, दुनिया में कोई ताकत उसे दोबारा हरा नहीं सकेगी और उनकी मनोकामनाएं भी पूरी होंगी। श्री मोरवी नंदन खाटू श्याम ऋषि वेद व्यास द्वारा रचित स्कंद पुराण के अनुसार महाबली भीम एवं हिडिंबा के पुत्र वीर घटोत्कच के शास्त्रार्थ की प्रतियोगिता जीतने पर इनका विवाह प्रागज्योतिषपुर, वर्तमान आसाम के राजा दैत्यराज मूर की पुत्री कामकटंककटा से हुआ।
कामकटंककटा को मोरवी नाम से भी जाना जाता है। घटोत्कच व माता मोरवी को तीन पुत्र रत्नों की प्राप्ति हुई। सबसे बड़े पुत्र के बाल बब्बर शेर की तरह होने के उसका नाम बर्बरीक रखा गया। ये वही वीर बर्बरीक हैं जिन्हें आज लोग खाटू के श्री श्याम, कलयुग के देव, श्याम सरकार, तीन बाणधारी, शीश के दानी, खाटू नरेश व अन्य अनगिनत नामों से जाने जाते हैं। अन्य दो पुत्रों के नाम अंजन पर्व और मेघवर्ण रखा गया। घटोत्कच के ज्येष्ठ पुत्र बर्बरीक महादेव शिव शंकर के अनन्य भक्त हुए। पांडव कुलभूषण मोरवी नंदन खाटू श्याम दादा का नाम, महाबली भीमसेन दादी का नाम, हिडिंबा पिता का नाम, महाबली घटोत्कच माता का नाम, कामकटंककटा मोरवी, अस्त्र, तीन अमोघ बाण, धनुष वाहन, नीला घोड़ा पाठ्य, स्कंद पुराण, कौमारिका खंड, भाई, अंजन पर्व और मेघवर्ण, दोनों छोटे भाई बर्बरीक के जन्म के पश्चात महाबली घटोत्कच इन्हें भगवान श्री कृष्ण के पास द्वारका ले गए और उन्हें देखते ही श्री कृष्ण ने वीर बर्बरीक से कहा, हे पुत्र मोरवे, जिस प्रकार मुझे घटोत्कच प्यारा है उसी प्रकार तुम भी मुझे प्यारे हो। जय श्री श्याम बोलो, खाटू नरेश की जय।